हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप science से थर्टी क्वेश्चन देखने वाले हो। हर एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। जिस भी सवाल का जवाब नहीं पता हो कोशिश करिएगा याद करने की। अगर आप याद नहीं कर पाए तो स्क्रीनशॉट जरूर लेकर रख लीजिएगा। सबसे पहला सवाल है, मानव रक्त होता है किस तरह का होता है, ये बताना है। देखिए ऑप्शन नंबर जो सी है ना, क्षारीय होता है। ध्यान रखिएगा, आपको हर एक क्वेश्चन के बाद एक या दो सेकंड का टाइम दिया जाएगा। अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए होगा तो आप वीडियो को रोक लिया करिएगा। मानव रक्त जो है ये क्षारीय यानी कि आप कह सकते हैं कि नमकीन जैसा होता है। अगर पूछें कि इंसान के शरीर में रक्त कितना परसेंट होता है तो देखिए सात से आठ परसेंट ना इंसान के वेट के अकॉर्डिंग सात से आठ परसेंट रक्त शरीर में होता है नॉर्मली हर एक इंसान के शरीर में। नंबर सेकेंड है कि जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी होती है। ऑप्शन नंबर सी, वायरस को जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी के रूप में आप जानते हैं। नंबर थर्ड है, केंद्रक की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, रॉबर्ट ब्राउन। केंद्रक क्या होता है समझ लीजिएगा, ये जो है ना कोशिका का नियंत्रण करता है, ठीक है। जैसे में कि कोशिका के विकास और जो प्रजनन है ना उसको नियंत्रण करने का काम किसके द्वारा किया जाता है, तो केंद्रक के ही द्वारा किया जाता है, ठीक है। और इसकी खोज किसने किया था, तो रॉबर्ट ब्राउन नामक वैज्ञानिक ने किया था। नंबर फोर है, डाइजेस्ट एंजाइम किसका पाचन करता है? ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, स्टार्च का पाचन करता है। देखिए यह एंजाइम शरीर को भोजन से कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन को तोड़ने में मदद करती है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए, डाइजेस्ट एंजाइम किसका, तो स्टार्च का पाचन करता है। नंबर फाइव है, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक कौन कौन सा है? ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा, सिलिका, चूना और एलुमुन एलुमिना। ध्यान रखिएगा, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक पूछे तो सिलिका, चूना और एलुमिना होता है। नंबर सिक्स है, त्रिआयाम यानी कि three D laser, three G, three G में, थ्री डी में जो लेजर बीम की सहायता से आप चित्र बनाते हैं उस विधि को बताइए क्या कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, होलोग्राफी नाम से आप जानते हैं। ध्यान रखिएगा, थ्री डी में लेजर बीम की सहायता से जो छायाचित्र बनाने की विधि होती है उस विधि को होलोग्राफी के नाम से जाना जाता है। दूध का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन डी हो जाएगा, सिक्स पॉइंट फोर होता है दूध का पीएच मान। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होती है?
ऑप्शन आपका बी हो जाएगा जल से। ध्यान रखेंगे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन कहाँ से, तो जल से मिलती है। नंबर नाइन है, पेलाग्रा नामक रोग किसकी कमी से होता है? ऑप्शन आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, नियासिन की कमी से। ध्यान रखेंगे पेलाग्रा अगर पूछ लेता है किसकी कमी से, तो नियासिन की कमी से होता है। किस विटामिन की कमी से जनन क्षमता गायब हो जाती है, कम हो जाती है, बताना है। देखिए ये जान लीजिए कि पहले आप इसका जवाब बता दीजिए क्या होगा। ऑप्शन नंबर देखिए सी जो है ना विटामिन ई होता है, ध्यान रखेंगे। और ये हरी पत्तेदार सब्जी वगैरह होता है, इनसे ना ये जनन क्षमता फिर वापस मतलब कहा जाता है कि बढ़ता है, और जिंक से भी बढ़ जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। नंबर इलेवन है कि ट्रिप्सिन क्या है बताना है। ट्रिप्सिन आपसे पूछा है, ध्यान रखेंगे ट्रिप्सिन जो है ऑप्शन नंबर आपका, इसको देखिए अच्छे से देख लीजिए, हाँ बताइए क्या होगा। ऑप्शन सी हो जाएगा। ट्रिप्सिन जो है एक क्या है, एंजाइम होता है, ध्यान रखेंगे ट्रिप्सिन एक एंजाइम है। देखिए यहाँ पे प्यास होना चाहिए था, प्यास का जो केंद्र है वो कहाँ पर होता है, नंबर ट्वेल्व, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, हाइपोथैलेमस में। ध्यान रखेंगे देखिए हाइपोथैलेमस में भूख, प्यास, शरीर का तापमान, ये सारा मतलब का केंद्र जो होता है ये हाइपोथैलेमस में ही होता है। नंबर थर्टीन है, मरास्मस नामक रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन सही? देखिए ये जो कुपोषण होता है ना, जिसमें कि बच्चों का विकास ना होना, इसे ही आप मरास्मस नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर जो बी है, बी हो जाएगा सही जवाब, मांसपेशियां, ठीक है, मांसपेशियां प्रभावित होता है, ये डेवलप नहीं कर पाता, इसे आप कुपोषण के रूप में भी जानते हैं। क्वार्सियोकर किसकी कमी से होता है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, प्रोटीन की कमी से। ध्यान रखेंगे क्वार्सियोकर का जो बीमारी है ये किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की। देखिए बच्चों के जो पेट में, शरीर में पानी का जो जम जाना होता है ना, या फिर कहिए आपकी बाल का रूखा होना, पतला हो जाना, दांत के निकलने में कमी हो जाना, दस्त लगना, और मतलब जो कुछ सीखना होता है बच्चे को, सीखने की प्रक्रिया में जो देरी होती है, इसी को आप क्वार्सियोकर नाम से जानते हैं। ये प्रोटीन की कमी की वजह से होता है। नंबर फिफ्टीन है, पोलियो किसके द्वारा होता है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी सही जवाब हो जाएगा, पोलियो जो है ये विषाणु के द्वारा होता है। नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से अस्थायी कण है, बताइए अस्थायी कण कौन सा है? देखिए अस्थायी कण में प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन हो, न्यूट्रॉन होता है। ये जो अल्फा कण है आपका, ये अस्थायी कण है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नंबर सेवेंटीन है, समस्थानिक परमाणुओं में बताइए क्या होता है? प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, या फिर न्यूट्रॉन की संख्या, या फिर न्यूक्लियस की, या इनमें से कोई नहीं।
ऑप्शन आपका ए, प्रोटॉन, प्रोटॉनों की संख्या जो दिया हुआ ये समान होती है, ध्यान रखिएगा समान समस्थानिक परमाणु में। नंबर 18 है, किस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है? ऑप्शन सी हो जाएगा लाल रंग। बताइए कि इंसुलिन जो है एक हार्मोन है जो स्रावित, इंसुलिन एक हार्मोन है जो स्रावित कर होता है, कहाँ कहाँ से होता है ये बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा लैंगरहैंस ग्रंथि से, ध्यान रखिएगा लैंगरहैंस ग्रंथि से। नंबर ट्वेंटी है, ट्यूबलाइट में सामान्यतः गैस भरी होती है, ठीक है, कौन सी गैस होती है बताइए। ऑप्शन बी हो जाएगा पारे की वाष्प और आर्गन, ध्यान रखेंगे ट्यूबलाइट में पारा और आर्गन ही होता है, ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन डी हो जाएगा सोडियम बेंजोएट का। फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए सोडियम बेंजोएट का यूज किया जाता है। आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा लाइसोजाइम एंजाइम, ध्यान रखिएगा आंसू में लाइसोजाइम एंजाइम होता है। एंजाइम होते हैं, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। एंजाइम क्या होते हैं? तो प्रोटीन, प्रोटीन होते हैं, ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी सही जवाब है। लोहे में जंग लगती है किस वजह से? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा पानी और ऑक्सीजन से क्या होता है, लोहे में जंग लग जाती है। नंबर ट्वेंटी फाइव है, सूर्य से निरंतर प्रकाश, माफ कीजिएगा फ्रेंड्स, देखिए सूर्य से निरंतर ऊष्मा व प्रकाश मिलने का कारण क्या है? ऑप्शन सी हो जाएगा हाइड्रोजन का फ्यूजन, इसके वजह से क्या होता है, सूर्य से निरंतर निरंतर ऊष्मा और प्रकाश मिलता है। निम्नलिखित में से झूठा सोना किसको कहते हैं? ऑप्शन ए हो जाएगा पायराइट्स को आप झूठा सोना के नाम से जानते हैं। नंबर ट्वेंटी सेवन है, आस्टियोमैलेशिया नामक रोग शरीर में कौन सा तंत्र प्रभावित होता है इस रोग से? आस्टियोमैलेशिया नामक रोग से शरीर का कौन सा तंत्र जो है वो प्रभावित हो जाता है? तो देखिए एक बात समझ लीजिएगा, ये जो है ना बुजुर्ग में होता है ज़्यादातर, पैंतालीस पचास साल से ऊपर के जो लोग होते हैं उन्हीं में होता है। तो ये ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, कंकाल तंत्र में, कंकाल तंत्र जो है ये प्रभा-, प्रभावित होता है। नंबर ट्वेंटी एट है, हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम उत्तरदायी है?
ऑप्शन आपका यहाँ पे डी एमाइलेज हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, कार्बोहाइड्रेट कार्बो कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए एमाइलेज नामक जो एंजाइम है यही उत्तरदायी होता है। नंबर ट्वेंटी नाइन है, हरित क्रांति की सफलता के लिए आवश्यक नहीं है। ये जो मशीनीकरण है ना, इसका कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पर्याप्त सिंचाई सुविधा हो, उच्च उपज बीज की उपलब्धता हो और रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों की उपलब्धता अगर हो तो सिंचाई अच्छे से हो सकती है, बट यहाँ जो मशीनीकरण दिया हुआ है इसका कोई ज़रूरत नहीं है। आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, औषधि जो दर्द दूर करती है वो कौन सी है? एनाल्जेसिक, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, एनाल्जेसिक जो है ये दर्द दूर करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है और ये प्याज, लहसुन, विटामिन ई की वजह से भी ये दर्द दूर किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अभी आपने थर्टी क्वेश्चन देखा। अगर आपको क्लास देखकर अच्छा लगा होगा, वीडियो से थोड़ा सा भी हेल्प मिला हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। सड़सठवीं BPSC CDPO की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट अपलोड किया जा चुका है, आप उसे एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आपको चैनल अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिएगा ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।